जब भी मैं इसे लगाती हूँ हैरान हो जाती हूँ इसका रिजल्ट देखकर और इस वीडियो को पूरा आप देख लेते हैं तो आपका जी बिलकुल भी नहीं मानेगा इसे लगाए विगर हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपने स्कीन का खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे चेहरे के अंचा है बाल फेसियल हेर अन्वांटेड हेर ये इतना जादे परिसान करता है साप कराने के बाद दुबारा से इसकी ग्रोथ आ जाती ह है और खास करके इस ठंड में हम बाहर भी नहीं जा सकते पारलर आज का वीडियो हाइली रिक्वेस्टिड वीडियो है आप लोग का बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि चेहरे के बाल को हटाने के लिए आप को ऐसी होम रेमेडी से एर करिए ताकि हमें बाहर ना जाना पड़ तो इस वीडियो में आप लोग को जो तरीका बता रहे हूं उसको फालो करके आप घर पे एक से दो मिनट में और घर के समगरी से फेसियल हैर को साफ कर सकती हैं जी हाँ आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं इस रेमेडी को बनाने में दो से तीर मिनट आपको लगेगा इ से आप लोग को बहुत सारी जानकारी मैं देने वाली हूं खास करके फेसियल हेयर को ले करके अर इस ठंड में आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसे आप फालो करके घर पे साफ कर सकती हैं बीना थ्रेडिंग, बीना बैक सिंग के, अगर आपको बैक योगों आपको पूरा देखना पड़ेगा पूरी जानकारी लेना पड़ेगा इस रैमेडी को किस तरीके से बनाना है इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लिए हैं एक कटोरी और इसमें हम डालना है फ्रेंड एक चमच गेहूं का आट दूसरी सामगरी हम यहाँ ले रहे हैं चीनी चीनी का पाउडर मैं यहां पे ले रहे हूं गेहु का आटा इतना अच्छा काम करता है फेसियल हेर के जड़ को धीरे-धीरे कम जोड करने लगता है बाल बहुत जादे फेस पे लगाती रहती हूं तो गेहूं का आटा बहुत अच्छा वर्क करता है बस इसके बारे में पूरी जानकारी आपको लेना पड़ेगा अब तीसरी सामगरी हमें हाँ पे ले रहे हैं जो की मेरा फेबरेट है और बहुत सारे लोग भी इसे यूज करते होंगे कॉफी जो फेस पैक होता है इसकीन को इस्टन्ट वाइट करने में मदद करता है और साथ में फेसियल हेयर को हटाता भी है उसके ग्रोथ को भी रोकता है पोर्स को क्लिन करता है इसमें जो कैफीन होता है कैफीन फेसियल हेयर के जड़ को बहुत जादे कम जोड़ करता है तो कॉफ रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा और नेचुरल चीजों का यूज अगर आप कर रही हैं तो उसके लिए थोड़ा सा आपको पेसेंस रखना पड़ेगा पर आप लोग परिसान हो जाते हैं एक बार लगाते हैं नहीं रिजल्ट मिलता है तो उसे दुबारा से यूज ही नहीं क पर बदाम का तेल भी ले सकती हैं जो आपके स्कीन को सूट करता हो बहुत सारे लोग नारियल तेल का यूज नहीं करते हैं उनको ऐसा लगता है कि फेस पर बाला जाता है तो इसके इसमें आप बदाम का तेल भी आप इसमें डाल सकती हैं या तो एक चमझ दूद की मलाई भी ले सकती हैं अब इसमें हम आयट कर रहे हैं कच्छा दूध यानी की रौ मिल्क जादे मट डाल दीजिएगा जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि थोड़ा सा पतला हो गया है मिल्क जादे पड़ गया है तो एक गलती आप मत करिएगा पहले थोड़ा सा इसमें दूध डा किसी के लिए अच्छा नहीं होता है कोई भी रैमेडी देख रहे हैं किसी के बारे में जानकारी ले रहे हैं तो पूरी जानकारी लिया करिए आप लोग चाहें आपका एज जो भी है चाहें आप 30 की हैं 40 की हैं या तो 50 की हैं चाहें अभी आपका एज 15 साल है इसे आप सकते हैं हर कोई इस रायमेडी को अपने फेस पे लगा सकता है बस थोड़ा सा आपको तरीका चेंज करना पड़ेगा उसके लिए मैं आगे आप लोग बताऊंगी कि अगर आपका इसकी ड्राई है तो आप इसमें किया और मिक्स कर सकते हैं और आईली है तो किस तरीके से लग फेस आपका क्लीन रहेगा तो ये काफी अच्छा रिजल्ट देगा इसे हमें पूरे फेस पे लगा लेना है देखिए अगर आपके पूरे चेहरे पे बाल है या ना है पूरे चेहरे पे लगा लीजिएगा क्योंकि इसमें कॉफी है और कॉफी स्कीन को ब्राइट करने का क काम करता है और इस टाइम जो ठंड है ठंड का मौसम है इसकीन काला दिखता है हर किसी के साथ है प्राबलम होता है बिंटर में इसकीन काला दिखने लगता है डार्क हो जाता है तो पूरे चेहरे पे आपको इसे लगाना है हम महिलाओं के पूरे फेस पे बाल होता है हलका फु अगर आप facial hair को हटाएंगी तो आपकी skin को नुकसान भी नहीं करेगा और बड़े ही अराम से हट भी जाएगा बाल इसकी बिल्कुल भी dark नहीं होगा इसे अच्छे से पूरे चेहरे पे लगा लेना है लगा कर इसे हमें छोड़ देना है जब तक कि यह मतलब की 80-90% सूख न जाए इसमें हम चीनी डाले थे प्लस गेहूं का आटा है यह पूरी तरह से skin पे चिपक जाएगा और इसे किस तरीके से निकारना है मसाज करके निकारना है कि क्लीन करना है पूरी जानकारी आगे आपको वीडियो में मिलेगी कहीं जाईएगा मत पूरी जानकारी आप ले सकते हैं या तो कोई भी कपड़ा ले सकते हैं और इस तरीके से बालों के अपोजी डायरेक्शन में आपको क्लीन करना है मसाज करेंगे तो निकड़ेगा नहीं ठीक है क्योंकि ये काफी जादे इस्टिकी हो गया है इसमें चीनी है प्लस गेहों काटा है तो मसाज करने पे न खुड़ा सा अलग होता है ठीक है जी तो आई होप आप लोगो वीडियो पसंद आई होगी अच्छी लगी होगी इस तरीके से अच्छे से क्लीन कर लिजेगा और फेस को ठंड़े पाने से धूल करके आप कोई भी अपना फेवरेट मोश्यूराइजर लगा सकते हैं या त अच्छा रिजल्ट आपको देगा बस सही तरीके से जो तरीका आप लोगो बताएं हो फालो करिएगा एक बार में काफी सारा बाल हट जाएगा तो ए वीडियो अगर आप लोगो थोड़ा सा भी हल्फूल लगा हो तो लाइक और सियर कर दीजेगा चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइब का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अन कर लिजेगा नेक्ट वीडियो की इस टोपिक पर देखना चाते हैं कमेंट करके जरूर बताएगा इस चैनल पर आपको इसी तरह का वीडियो रेगुलर बेस पर देखन मत बोलिएगा मैं आप लोग से मिलते हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई